हाय एवरीवन, आज हम कुछ ऐसे sentences या फिर आप बोल सकते हैं कुछ ऐसे phrases सीखने वाले हैं जो आपके डेली कॉन्वर्सेशन में बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाले हैं। So guys, what are you waiting for? Let's get started. Number one, long time no see. Long time no see का मतलब होता है बहुत दिनों से देखा नहीं आपको। जब हम अचानक से अपने फ्रेंड या फिर दूर के रिश्तेदार से कभी अचानक से टकरा जाते हैं बहुत लंबे समय के बाद, तब हम इस फ्रेज़ को यूज़ कर सकते हैं लॉन्ग टाइम नो सी, बहुत दिनों से आपको देखा नहीं। Number two, rest assured. Rest assured का मतलब होता है भरोसा रखें। Number three, how dare you, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। Number four, would you please speak slowly, क्या तुम थोड़ा धीरे बोलोगे। जब हमें किसी को बोलना होता है पोलाइट वे में, तब हम would you please speak slowly का यूज़ कर सकते हैं, क्या तुम थोड़ा धीरे बोलोगे। Number five, it's all yours, इसे अपना ही समझें। नंबर सिक्स, हाउ डिस्ग्रेसफुल, कितने अपमान की बात है, कितने अपमान की बात है। Number seven, don't make me say it, मेरा मुंह मत खुलवाओ। हम बोलते हैं ना बहुत बार, मेरा मुंह मत खुलवाओ। Number eight, it's not that, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। Number nine, it's a stale food, यह बासी खाना है, यह बासी खाना है। Number ten, don't flaunt too much, don't flaunt too much, ज़्यादा इतराओ मत, ज़्यादा इतराओ मत। सो गाइज, इस तरीके से आप इन sentences को अपने डेली कॉन्वर्सेशन में यूज़ कर सकते हैं। If you found it interesting, don't forget like and share. Thank you for watching.